Hello Friends, मैं हूं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कि AC transmission अवेलेबल होने के बाद भी हमें DC transmission की रिक्वायरमेंट क्यों पड़ती है। ऐसा क्यों होता है कि ओवर अ लॉन्ग डिस्टेंस हम लोग हाई वोल्टेज DC transmission को प्रीफर करते हैं, AC transmission को प्रीफर नहीं करते। इस बारे में आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आप ये ध्यान में रखिए कि जब भी आपके पावर का ट्रांसमिशन थाउजेंड किलोमीटर से ज़्यादा के रेंज में होगा तब तब आपको हाई वोल्टेज DC transmission का यूज़ होते हुए इजीली दिख जाएगा। तो पहला रूल तो ये है कि DC transmission का यूज़ नॉर्मली हम लोग तभी करते हैं जब ट्रांसमिशन लेंथ थाउजेंड किलोमीटर से ज़्यादा हो। अब दोस्तों, हम लोग बात करते हैं कि हाई वोल्टेज DC transmission का यूज़ करके ऐसा क्या बेनिफिट मिलता है कि हम लोग AC transmission के जगह डीसी को प्रेफर करते हैं। देखिए, इसमें सबसे पहला एडवांटेज तो ये है कि DC transmission में आपको सिर्फ दो कंडक्टर का ही यूज़ पड़ता है। AC transmission में हमें पता है कि एसी पावर ट्रांसमिट करने के लिए हम लोग तीन कंडक्टर्स का यूज़ करते हैं, पर DC transmission में दो कंडक्टर का यूज़ होने से पावर का जो कॉस्ट है, जो आपके transmission line की कॉस्टिंग है, ये काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाती है। क्योंकि आप दो ही कंडक्टर का यूज़ कर रहे हैं तो आपके ओवरऑल सिस्टम की जो कॉस्टिंग है ये बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, जिसके वजह से हाई वोल्टेज DC transmission को इंस्टॉलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। क्योंकि अगर आप DC transmission का यूज़ करते हैं तो कॉस्ट कटिंग आपको ईजिली देखने को मिल जाती है। दूसरा पॉइंट इसका यह है दोस्तों कि DC transmission में आप जब दो ही कंडक्टर का यूज़ करते हैं तो इस वजह से आपके पावर लॉस भी काफ़ी कम हो जाते हैं। AC transmission में जब आप तीन कंडक्टर्स का यूज़ करते हो तो पावर Losses कंपेरेटिवली ज़्यादा होते हैं क्योंकि नंबर ऑफ़ कंडक्टर्स ज़्यादा है। DC transmission में नंबर ऑफ़ कंडक्टर्स कम होने के वजह से पावर Losses भी कम होते हैं, जिसके वजह से आपका सिस्टम और स्टेबल बनता है, स्टेबिलिटी बढ़ती है और आपका सिस्टम ज़्यादा एफिशिएंटली वर्क कर पाता है। तो ये भी एक रीज़न है कि ओवर अ लॉन्ग डिस्टेंस अगर आपको पावर ट्रांसमिट करना है तो आप हाई वोल्टेज डीसी को प्रेफर करते हैं, AC transmission को प्रेफर नहीं करते। इसके अलावा दोस्तों एक पॉइंट ये भी है कि DC transmission में ना ही Reactive Power जनरेट होती है, ना ही Reactive Power एब्जॉर्ब होती है। तो DC transmission में आपको Reactive Power कंपनसेट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। AC transmission में हमें Reactive Power कंपनसेशन करना पड़ता है, हमें कैपेसिटर बैंक्स लगाने पड़ते हैं ताकि हम लोग Reactive Power को कंपनसेट कर पाएँ। पर DC transmission में क्योंकि Reactive Power का कोई रोल ही नहीं है, ना ही Reactive Power जनरेट हो रही है, ना ही एब्जॉर्ब हो रही है, तो Reactive Power को कंपेंसेट करने के लिए जो एक्स्ट्रा सर्किट्स की आपको रिक्वायरमेंट थी वो सभी एलिमिनेट हो गया। तो इससे आपकी कॉस्ट कटिंग भी हुई है, आपका जो सिस्टम है एफिशिएंट भी बना है, ज़्यादा रिलायबल भी बना है।
इसके अलावा दोस्तों कुछ इलेक्ट्रिकल के फंडे ऐसे हैं जो एसी में तो एप्लीकेबल है पर डीसी में कम्प्लीटली एलिमिनेट हो जाते हैं, जैसे कि skin effect. Skin effect AC में हमें देखने को मिलता है, डीसी में skin effect बिल्कुल नहीं होता। Corona लॉस हमें AC transmission में देखने को मिलता है, पर अगर आप पावर डीसी से ट्रांसमिट करते हैं, अगर आप हाई वोल्टेज DC transmission का यूज़ करते हैं तो Corona लॉस भी DC transmission में बहुत नेग्लिजिबल होते हैं या तो होते ही नहीं हैं। तो यहाँ भी आपका सिस्टम बहुत अच्छे से इम्प्रूव होके अपनी सस्टेनेबिलिटी और आपकी एफिशिएंसी को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करता है। इसके अलावा दोस्तों AC transmission में रेडियो इंटरफेरेंस का भी कॉन्सेप्ट आता है। अगर AC transmission line कहीं से जा रही है और और कोई एप्लीकेशन की लाइंस अगर उसके नियर बाय से अगर आप डालते हैं तो उससे रेडियो इंटरफेरेंस होता है, लाइन में डिस्टर्बेंस क्रिएट होते हैं। पर DC transmission में रेडियो इंटरफेरेंस बिल्कुल नहीं होता। तो अगर DC transmission line जा रही है और उसके पास से अगर आप और कोई एप्लीकेशन की लाइन अगर डालते हैं तो उसमें रेडियो इंटरफेरेंस होने के चांसेस बिल्कुल नहीं रहेंगे। दोनों ही लाइन बिना एक दूसरे को इंटरप्ट किए इजीली वर्क कर पाएगी। तो ये कुछ एग्जाम्पल है जिससे हमें ये पता चलता है कि ओवर अ लॉन्ग डिस्टेंस हम लोग DC transmission को क्यों प्रेफर करते हैं। तो दोस्तों DC transmission से रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट रह गया हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.